जो हमारी पहली व्यावसायिक सेवा थी बैंकिंग, आइए अब हम उसको और अच्छे तरीके से जानने की कोशिश करते हैं कि ये है क्या। सबसे पहली बात, ये बैंक, इसका नाम आया कहाँ से? अगर हम विद्वानों के मतों को देखें तो कुछ विद्वानों का मत है कि इसका जो उद्गम है बेंची शब्द से हुआ है, जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये जो बेंची शब्द है, इटली में क्या होता था, जो लोग या जो व्यक्ति हम कह सकते थे पैसों का लेन देन करते थे, वह एक विशेष प्रकार की मेज़ का इस्तेमाल करते थे। उस शब्द को इंग्लिश में हम जैसे बेंच कहते हैं, वो लोग बेंची कहते थे। और बेंची का आविष्कार होने के बाद फिर क्या हुआ, बैंक सामने आया, बैंक नाम का उद्गम हुआ। तो इस तरीके से हम ये भी कह सकते हैं कि जो बैंक शब्द है उसकी उत्पत्ति बेंची शब्द से हुई है, या फिर ग्रीक एक शब्द है ग्रीक भाषा में जिसे एक बैंकवे कहते हैं, उस शब्द से हुई है। अब हमने बैंक के उद्गम को जान लिया कि बैंक आया कहाँ से। अब बैंक का अर्थ जान लेते हैं कि बैंक क्या है। बैंक जो है बच्चों एक ऐसी व्यावसायिक संस्था है जो कि क्या करता है, अपने क्लाइंट्स या कस्टमर या ग्राहकों को अकाउंट्स खोल खुलवाता है। साथ ही साथ वहाँ पे क्या करता है, वो उनके द्वारा जमा की गई राशि को एक्सेप्ट करता है और अगर किसी व्यक्ति को राशि निकालना है, उसके अगर अकाउंट में अवेलेबल है तो वो उसको देता है। इसके अलावा मुद्रा व साख पत्रों में वो लेन देन करता है, ठीक है। और एक वह चीज़ और करता है कि जो बैंक होती हैं जब पैसे जमा करती हैं तो उस पर वो कम ब्याज दर पे जमा करती हैं और जैसे ही अपने कस्टमर्स को वो ऋण देती हैं तो उसके लिए वो ज़्यादा ब्याज चार्ज करती हैं अपने कस्टमर या ग्राहक से। तो ये जो ब्याज की दर है यही उनके व्यवसाय में धन आर्जन का रास्ता होता है, या इसी के थ्रू वो क्या करते हैं, क्या व्यवसाय करते हैं या धनार्जन करते हैं, लाभ कमाते हैं, हम कह सकते हैं। और अगर हम बात करें, जो हमने बात की कि बैंक है वो मुद्रा एवं साख पत्रों का लेन देन करती हैं, इसके अतिरिक्त अगर हम देखें तो और भी कई कार्य करती हैं, जैसे कि साख पत्रों का निर्माण करना या साख का निर्माण करना, एजेंसी वाले कार्य करना, सामान्य सेवाएं देना इत्यादि। तो ये सभी कार्य जो होते हैं बैंक के अंतर्गत होते हैं।
हमने बैंक कहाँ से शब्द आया ये जाना, बैंक का अर्थ क्या है जाना। आइए हम बैंक को और अच्छे तरीके से परिभाषा के माध्यम से जानने की कोशिश करते हैं कि बैंक की परिभाषा क्या है। पहली परिभाषा जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं प्रोफेसर जी टी हार्ट के अनुसार है। उनके अनुसार बैंकर उस व्यक्ति को कहते हैं जो अपने साधारण व्यवसाय के रूप में लोगों का रुपया जमा करता है तथा उस रुपये में उन लोगों के चेकों का भुगतान करता है जिन्होंने या जिनके खातों में वह रुपया जमा रहता है। एक और परिभाषा देखते हैं। ये जो परिभाषा है वो भारतीय बैंकिंग कंपनी एक्ट 1949 के अंतर्गत दी गई है। उसके अनुसार बैंकिंग कंपनी से अभिप्राय उधार देने अथवा निवेश के उद्देश्य से जमा रूप में जनता से मुद्रा स्वीकार करना और इनका भुगतान मांगने पर चेक, ड्राफ्ट, आदेश या अन्य किसी प्रकार के भुगतान करना है। तो अगर हम निष्कर्ष निकालें तो बैंक का कार्य आपने क्या-क्या जाना? बैंक का कार्य है अकाउंट ओपन करना, अकाउंट में पैसे जमा कराना, अकाउंट होल्डर को अगर अपनी जमा राशि में से पैसों की आवश्यकता है तो वो उसको देना, इसके अलावा ऋण देना और जो जमा राशि जब उपभोक्ता करता है तो उस पर जो ब्याज की दर होती है वो कंपैरेटिवली या तुलनात्मक अध्ययन करें अगर हम उसका, जब बैंक ऋण देती है तो उस ब्याज दर से कम होती है। मतलब जब ऋण देती है तो ज़्यादा ब्याज लेती है और जब पैसे जमा कराती है तो ब्याज की दर कम होती है। सिंपल सी चीज़ है। इसके अलावा क्या करना कि चेक, ड्राफ्ट, आदेश और अन्य सभी प्रकार के भुगतानों में उपभोक्ता की मदद करना। तो बच्चों इस तरीके से हमने क्या जाना है कि बैंक क्या है और बैंक की परिभाषा देखी। आइए अब हम देखते हैं कि बैंक के प्रकार क्या हैं। बैंकों के प्रकार को आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, आइए इसे हम देख लेते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं बैंकों के प्रकार को जो है पांच भागों में बांटा गया है। वाणिज्यिक बैंक यानी कमर्शियल बैंक, फिर आती है औद्योगिक विकास बैंक यानी इंडस्ट्रियल बैंक, फिर बात करते हैं हम कृषि बैंक यानी एग्रीकल्चर बैंक की, उसके बाद बात आती है क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक जिसे हम रीजनल रूरल बैंक कहते हैं, और फिर अंतिम में बात आती है अन्य शीर्ष बैंकिंग संस्था यानी अदर एपेक्स बैंकिंग इंस्टीट्यूशंस। फिर इनको आगे बांटते हैं हमने, जैसे यहाँ स्क्रीन पर देख रहे हैं, वाणिज्यिक बैंक यानी कमर्शियल बैंक को आगे बांटा गया है विदेशी वाणिज्यिक बैंक में, फिर इसके बाद भारतीय वाणिज्यिक बैंक में, फिर सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक में और निजी क्षेत्र के बैंकों में। आगे देखते हैं तो इसमें जब औद्योगिक विकास बैंक की हम चर्चा करते हैं तो औद्योगिक विकास बैंक को भी दो भागों में आधा आगे बांटा गया है। पहला है राज्य स्तर पर यानी स्टेट लेवल और दूसरा है राष्ट्रीय स्तर पर यानी नेशनल लेवल। फिर कृषि बैंक को देखें तो कृषि बैंक को भी दो भागों में बांटा गया है, सहकारी बैंक यानी कोऑपरेटिव बैंक और नेक्स्ट बांटा बांटा गया है भूमि विकास बैंक यानी लैंड डेवलपमेंट बैंक। अंतिम अगर हम बात करें तो अन्य शीर्ष बैंकिंग संस्थाएँ यानी अदर एपेक्स बैंकिंग इंस्टीट्यूशंस की, तो फिर उसे बांटा गया है केंद्रीय बैंक में, भारतीय निर्यात आयात बैंक में, राष्ट्रीय आवास बैंक में, भारतीय औद्योगिक पुनर्निर्माण बैंक में और राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक में। तो बच्चों जैसे आप स्क्रीन पर इस पूरे चित्र को देख रहे हैं, आइए अब इस पूरे चित्र को डिटेल में अच्छे से जानने की कोशिश करते हैं कि ये जो वर्गीकरण किया गया है किस आधार पर किया गया। आइए पहला वर्गीकरण देखते हैं, स्वामित्व के आधार पर वर्गीकरण, on the basis of ownership. अब इसे हम देखते हैं तो जो पहला वर्गीकरण में हम देखते हैं पब्लिक सेक्टर यानी सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक। इसमें क्या होता है, सार्वजनिक क्षेत्र में जो स्वामित्व होता है सरकार के पास होता है, मतलब पूरा होल एंड सोल जो कंट्रोल होगा वो गवर्नमेंट करेगी। ठीक है, पहले जब 1964 में बात करें तो 14 और 1980 में फिर 6 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया। और आज की स्थिति अगर हम देखें तो कुल मिलाकर के 26 ऐसी बैंकें हैं जो कि पब्लिक सेक्टर्स बैंक के अंदर आती हैं, जिसमें कि आप बहुत अच्छा एक नाम जानते हैं एसबीआई, और अभी-अभी पीएनबी भी जुड़ा है। इसके अलावा और भी ऐसी कई बैंक्स हैं जो इन पब्लिक सेक्टर्स बैंक्स में आती हैं। हम दूसरे बैंक की बात करते हैं जो कि स्वामित्व के आधार पर है, वो है निजी क्षेत्र के बैंक। निजी क्षेत्र के बैंक में अगर हम स्वामित्व की बात करें, जैसे कि पब्लिक सेक्टर में क्या हुआ, स्वामित्व किसके पास चला गया, सरकार के पास चला गया। लेकिन निजी क्षेत्र के बैंकों में जो स्वामित्व होता है वो किसी व्यक्ति के पास होगा या उस बैंक को चलाने वाले व्यक्तियों के समूह के पास होगा। अगर हम इसे अच्छे उदाहरणों से समझें तो ऐसे बहुत सारे बैंक हैं, जैसे येस बैंक हुआ, एचडीएफसी बैंक हुए, और भी सारे कई बैंक हैं जो कि प्राइवेट सेक्टर बैंक्स के अंतर्गत आते हैं। फिर बात आती है कि कोऑपरेटिव बैंक। अब सबसे बड़ी बात ये कोऑपरेटिव बैंक क्या है, जैसे हमने कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ देखी थी वैसे ही है कोऑपरेटिव बैंक। अब कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ में आपने क्या जाना कि उन सोसाइटीज़ का निर्माण क्या करते हैं, लोग जो है मिलकर करते हैं ताकि वो एक दूसरे के हितों की रक्षा कर सके और उनको पूरा कर सके। उसी तरीके से जो कोऑपरेटिव बैंक यानी सहकारी बैंक है उसकी स्थापना भी इसी कॉन्सेप्ट पे की गई, इसी अवधारणा पे की गई और इसी तरह की गई ताकि जिन लोगों को पैसों की आवश्यकता है उन्हें सही समय पर सही जो रकम है वो मिल सके। तो इस तरीके से आपने जो पहला है आधार, स्वामित्व के आधार पर बैंकों का वर्गीकरण देखा। दूसरा आधार हम लेते हैं कार्यों के आधार पर बैंकों का वर्गीकरण।
इसमें आप पहला जो बिंदु देखते हैं, पहला बिंदु है कि वाणिज्यिक अथवा व्यापारिक बैंक। ये जो बैंक होते हैं, जैसे कि शब्द से स्पष्ट है, व्यापारिक बैंक होते हैं, ये जो ऋण है अपने कस्टमर्स को देते हैं, वो अल्प व मध्यकालीन ऋण प्रदान करते हैं। ठीक है, ड्यूरेशन बता रही हूँ मैं कि अल्पकाल के लिए देते हैं और मध्यकाल के लिए ये ऋण देते हैं। और सबसे बड़ी चीज़ ये क्या करते हैं कि जब इन बैंकों में पैसे जमा किए जाते हैं उन पर ये कम ब्याज देते हैं, लेकिन जब इन बैंकों से इनके कस्टमर्स या ग्राहक जब ऋण लेते हैं तो उन पर ये ज़्यादा बैंक चार्ज करते हैं। तो इस तरीके से जो वाणिज्यिक बैंक हैं वो कार्य करती हैं। अब वाणिज्यिक बैंक जो हैं उनको भी दो भागों में बांटा गया है, एक है विदेशी वाणिज्यिक बैंक और एक है भारतीय वाणिज्यिक बैंक। विदेशी वाणिज्यिक बैंक जैसे कि नाम से स्पष्ट है कि ये वे बैंक हैं जिनका स्थापना जो है विदेश में हुई है, लेकिन उनकी जो शाखाएं या हम ब्रांचेस कह सकते हैं भारत के या हमारे देश के विभिन्न राज्यों में है। ऐसे कौन-कौन से बैंक हो सकते हैं? लॉयड बैंक है, चार्टर्ड बैंक है, सिटी बैंक है, बैंक ऑफ अमेरिका है। ऐसे कई बैंक्स की शाखाएं हमारे पूरे देश में फैली हुई हैं। अगर हम भारतीय वाणिज्यिक बैंक को देखें तो इन बैंकों की स्थापना भारत में ही हुई है। इसमें एसबीआई को भी ले सकते हैं आप, ठीक है, एचडीएफसी को भी ले सकते हैं, आईसीआईसीआई को भी ले सकते हैं। ये सारे बैंक्स जो हैं वो भारतीय वाणिज्यिक बैंक के अंतर्गत आते हैं। अब भारतीय वाणिज्यिक क्षेत्र का जब हम समझ रहे हैं तो उसमें जो कुछ बात करते हैं हम सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक। सार्वजनिक क्षेत्र मतलब फिर से स्वामित्व किसके पास चला गया? सरकार के पास चला गया। और जब सरकार के पास चला गया तो उसमें जितना भी कंट्रोल है, जितना भी मैनेजमेंट है, सब कौन करेगा? सरकार करेगी। तो अब इसके उदाहरण आप किसको ले सकते हैं? एक अच्छा उदाहरण एसबीआई ले सकते हैं। यहीं आप दूसरी बात देखते हैं भारतीय वाणिज्यिक बैंक में निजी क्षेत्र के बैंक, यहाँ स्वामित्व किसका हो गया? स्वामित्व हुआ फिर से किसी निजी व्यक्ति का हुआ या व्यक्तियों के समूह का हुआ। कुल मिलाकर के यहाँ पे जो सरकार का हस्तक्षेप नहीं होता या स्वामित्व जो होता है सरकार का नहीं होता है। इसका एक अच्छा उदाहरण आप ले सकते हैं एचडीएफसी बैंक। तो इस तरीके से आपने क्या देखा कि कार्यों के आधार पर पहला वर्गीकरण देखा, वो है वाणिज्यिक अथवा व्यापारिक बैंक। आइए अब हम कार्यों के आधार पर दूसरा वर्गीकरण देखते हैं कि वह दूसरा वर्गीकरण क्या है। दूसरा वर्गीकरण जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वो है औद्योगिक विकास बैंक यानी इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट बैंक। इसमें क्या होता है कि इसमें जो ऋण दिए जाते हैं वो मध्यकालीन और दीर्घकालीन ऋण दिए जाते हैं। ठीक है, अब इसमें क्या किया जाता है, किस चीज़ के विकास के लिए, कुल मिलाकर के उद्योगों के विकास के लिए ये ऋण दिए जाते हैं कि नए उद्योगों की स्थापना हो सके और जिन उद्योगों को सपोर्ट की ज़रूरत है या जिन उद्योगों को आगे बढ़ने की ज़रूरत है उन उद्योगों की स्थापना के लिए इस तरह के बैंकों की स्थापना की गई है। हम यह भी कह सकते हैं कि इसमें जो है नई इकाइयों की स्थापना भी की जा सकती है। साथ ही साथ अगर किन्हीं व्यवसायियों को भूमि की आवश्यकता है, मशीनों की आवश्यकता है या और भी कई चीज़ों की आवश्यकता है तो उसके लिए इन्हें ऋण दिए जाते हैं इस बैंक के थ्रू। और इसमें क्या होता है, मध्यकालीन और दीर्घकालीन ऋण दिए जाते हैं। और जैसे कि नाम स्पष्ट है, ये औद्योगिक विकास बैंक है तो यहाँ पर ब्याज की दर भी ज़्यादा होती है। अब अगर हम इसको देखें तो इसको दो श्रेणियों में बांटा गया है। जो पहली श्रेणी है वो राष्ट्रीय स्तर पर यानी नेशनल लेवल पर, इसमें जो है चार बैंकों के नाम दिए जाते हैं या चार बैंकों को सम्मिलित किया जाता है जो कि ऋण प्रदान करते हैं। आइए उन बैंकों को देखते हैं कि वो बैंक कौन से हैं। जो पहला बैंक आप देख रहे हैं वह है भारतीय औद्योगिक विकास बैंक, जिसे हम आईडीबीआई के नाम से जानते हैं। दूसरा बैंक है भारतीय लघु उद्योग बैंक, जिसे हम एसआईडीबीआई के नाम से जानते हैं। तीसरा है भारतीय औद्योगिक वित्त निगम, जिसे हम आईएफसीआई के नाम से जानते हैं। और चौथा है भारतीय औद्योगिक साख एवं विनियोग निगम, जिसे हम आईसीआईसीआई के नाम से जानते हैं। तो ये राष्ट्रीय स्तर पर हमने इसका विभाजन जाना। राष्ट्रीय स्तर पर विभाजन करने के बाद एक और विभाजन सामने आता है जो है राज्य स्तर पर। यहाँ पर कुछ एक दो बैंक्स हैं जो कि राज्य स्तर पर काम करती हैं। अब हम तीसरे चरण पे चलते हैं, वो है कृषि बैंक। इसमें जितने भी कृषि से जुड़े हुए कार्य हैं उनको क्या किया जाता है, उसके लिए ऋण प्रदान किया जाता है। अब बच्चों वो कौन-कौन से कार्य हो सकते हैं, क्या आप हमें बता सकते हैं? कृषि के लिए भूमि की आवश्यकता होगी, ट्रैक्टर्स की आवश्यकता होगी, ठीक है, इसके अलावा हो सकता है बीजों की आवश्यकता होगी, भूमि तक या खेतों तक पानी पहुंचाने के लिए पंप या पाइपलाइन की आवश्यकता होगी, बिजली की आवश्यकता होगी। इन सभी चीज़ों के लिए किसकी आवश्यकता पड़ेगी हमें? वित्त की आवश्यकता पड़ेगी। तो उसके लिए ये जो कृषि बैंक हैं वो ऋण प्रदान करते हैं। अब जो ये भी जो है ना वो दो भागों में बटे हैं। पहला है सहकारी बैंक, सहकारी बैंक यानी कोऑपरेटिव बैंक, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया। अब ये जो सहकारी बैंक होते हैं इसमें जो स्वामित्व होता है वो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ का होता है या इनके जो सोसाइटी मेंबर्स या बैंक के जो मेंबर्स होते हैं उनका होता है। ये जो ऋण देते हैं वो अल्पकालीन ऋण देते हैं, ठीक है। इनके जो ऋण देने का तरीका है वो अल्पकालीन होता है। बीजों को खरीदना बेचना, ठीक है, या मोटर का पंप लगवाना है, तो इस तरह का के जो छोटे-छोटे कार्यों के लिए ऋण दिया जाता है वो सहकारी बैंकों में होता है। अगर हम इसको देखें तो हम इसे तीन प्रकार से समझ सकते हैं। जो पहला होता है राज्य स्तरीय सहकारी बैंक होता है, फिर जिला स्तरीय सहकारी बैंक होता है और गांव स्तरीय सहकारी बैंक होता है।
अगर हम कृषि बैंक को ही दूसरे डिवीज़न में समझें तो उसका दूसरा डिवीज़न है भूमि विकास बैंक यानी लैंड डेवलपमेंट बैंक। अब जैसे कि आपने बच्चों लैंड डेवलपमेंट बैंक या भूमि विकास बैंक, ये एकदम स्पष्ट है कि इसमें बड़े मात्रा पर कर्ज दिया जाएगा या ऋण दिया जाएगा। तो अब यहाँ पर अल्पकालीन ऋण नहीं होगा, यहाँ पर मध्यकालीन या दीर्घकालीन ऋण ऋण दिया जाएगा। अब क्योंकि जब हम लैंड की बात कर रहे हैं, मतलब भूमि की, मतलब ये जो चीज़ें हैं वो महँगी हैं, कोई बीज खरीदने जैसी सस्ती तो नहीं है। जब कृषक कोई ऋण लेगा तो उसे वापस करने के लिए उसे जो है समय चाहिए, तो यहाँ पे जो है दीर्घकालीन या मध्यकालीन ऋण दिए जाते हैं। अब ये भूमि विकास बैंक में जो है भूमि के लिए ऋण दिए जाएँगे, मशीनों के लिए ऋण दिए जाएँगे, ठीक है, ट्रैक्टर अगर लेना है तो उसके लिए ऋण दिया जाएगा, ठीक है। और इसके अलावा भी ऐसे कई ऋण होते हैं जो कृषि से रिलेटेड ही हों, वो भूमि विकास बैंक में दिए जाते हैं, जो कि लॉन्ग टर्म यानी दीर्घकालीन या मध्यकालीन ऋण होते हैं। अब इसे हम अगर दो प्रकार में विभाजित करें तो इसमें भी दो प्रकार का विभाजन देखा गया है, वो है राज्य भूमि विकास बैंक और दूसरा है प्राथमिक भूमि विकास बैंक में इसको डिवाइड किया गया है। तो बच्चों इस तरीके से हमने कृषि बैंक को भी जाना। आइए अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आगे के बैंकों को। अब बात आती है अन्य शीर्षक बैंकिंग संस्थाएँ, अदर एपेक्स बैंकिंग ऑर्गेनाइजेशंस या सर्विसेज। इसमें जो सबसे पहली बात आती है या सबसे पहली बैंक हमने देखी है वो है केंद्रीय बैंक यानी सेंट्रल बैंक। आप लोगों को ये नाम बहुत कॉमनली सुना है, आप इससे क्या समझ सकते हैं? सबसे पहले यहाँ जो स्वामित्व होता है सरकार का होता है, या ये जो बैंक है वो गवर्नमेंट के सपोर्ट से चलती है, गवर्नमेंट को सपोर्ट करती है, हम ऐसा भी कह सकते हैं। और इनकी कार्यों की चर्चा करें तो सबसे पहले क्या करती हैं, सेंट्रल बैंक में क्या होता है बच्चों, यहाँ पे जो हमारा रिजर्व बैंक है वो सेंट्रल बैंक की तरह कार्य करता है, उसमें नोट जारी किया जाता है, वो आर्थिक रूप से क्या करता है, अन्य बैंकों के ऊपर अपना कंट्रोल यानी नियंत्रण रखता है, साथ ही साथ यह साख निर्माण का भी कार्य करता है। और ये जो बैंक होती है वो अपने देश की आर्थिक स्थिति को मजबूत करने में और अपनी आर्थिक स्थिति जो देश की है वो कैसी है उसको बताने के लिए ये रिस्पॉन्सिबल होता है या इसकी जिम्मेदारी होती है। अगर हम एक विद्वान यानी बिल रॉजर्स का मत देखें तो उन्होंने कहा कि अतीत में तीन अहम आविष्कार हुए, पहला हुआ आग का, दूसरा पहिए का और तीसरा है केंद्रीय बैंक का। मतलब अब आप इस स्टेटमेंट से समझ सकते हैं कि एक ये सेंट्रल बैंक है वो कितना इम्पोर्टेंट है।
आग का अगर निर्माण नहीं होता, आग से कितनी चीज़ों पे फ़ायदा है। सबसे पहले आप, आग जो होती है भोजन पकाने का कार्य करती है, ठीक है। उसके अलावा ये एक ऐसी एनर्जी है जिसे पहले के ज़माने में ट्रेनें चलती थीं और भी कई चीज़ों में इस एनर्जी को यूज़ किया जाता है। पहिया, पहिया से क्या होता है? ट्रांसपोर्टेशन, है ना। जैसे कि पहले क्या था, बैलगाड़ी चलती थी, उसमें भी पहिए की आवश्यकता होती थी। उससे भी पहले क्या फिर होने लगा, बहुत जगह बैलगाड़ी की जगह पे मानव गाड़ी भी चलाई जाती थी, जिसको मनुष्य खुद धक्का लेता था, तो वो भी वहाँ पे भी चक्कों का आविष्कार हुआ। आज अगर आप नई दुनिया में या न्यू टेक्नोलॉजी को देखें तो आपकी जो लग्जरियस कार है वहाँ पे भी पहियों का आवश्यकता होती है। इवन आपकी ट्रेनों में भी पहियों की आवश्यकता होती है। और अगर आपके एयर मोड्स में भी देखें, मतलब एरोप्लेन को भी अगर आप देखें तो शायद उसमें दो चक्के रहते हैं जो कि लैंडिंग के समय और टेक ऑफ के समय मदद करते हैं। यूँ तो हवा में उड़ता है वो, लेकिन लैंडिंग के समय उन दो व्हील्स की आवश्यकता होती है और टेक ऑफ के समय उन दो व्हील्स यानी चक्कों की आवश्यकता होती है। तो सेंट्रल बैंक भी उसी प्रकार एक आधार है हमारे फाइनेंशियल स्थिति का या आर्थिक स्थिति का, हम कह सकते हैं। हमारे देश की आर्थिक स्थिति और विभिन्न देशों की आर्थिक स्थितियों का आधार होता है एक केंद्रीय बैंक, जो हमारे यहाँ आरबीआई की तरह काम करता है। अब हमने जब केंद्रीय बैंक के महत्व को जान लिया और उसके कार्यों को जान लिया है, अगले बिंदु की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं कि वो अगला बिंदु क्या है। जो दूसरी बैंक है वो है भारतीय निर्यात आयात बैंक। इस बैंक की जो स्थापना हुई है वो 1 जनवरी 1982 यानी 1982 में हुई है। अब जैसे कि स्पष्ट है, ये आयात निर्यात बैंक है, मतलब इस बैंक की स्थापना ही क्या किया गया है, आयात निर्यात को बढ़ाने में किया गया। अब ये बैंक कैसे सपोर्ट करेगी? सिंपल सी बात है, जब कोई वस्तु बाहर जाएगी या वस्तु बाहर से आएगी तो वहाँ पे क्या होगा, फॉरेन करेंसी का एक्सचेंज होगा। अगर फॉरेन करेंसी हमारे देश में आती है तो इससे क्या होगा, हमारे देश की आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। तो ये जो बैंक है इसकी स्थापना उसी उद्देश्य से की गई थी। और इनमें जो होता है, ये जो बैंक होती हैं उनमें जो वित्तीय संस्थाएं और वाणिज्यिक बैंक हैं उनको क्या किया जाता है, उनकी पुनरावृत्ति की सुविधा दी जाती है। मतलब उनको दोबारा क्या किया जाता है, फिर से इस्टेब्लिश कर दिया जाता है। फिर बात करते हैं राष्ट्रीय आवासीय बैंक। ये 1988 में इन बैंकों को इस्टेब्लिश किया गया था। इनका कार्य क्या है कि आम जनता तक यह सुविधा पहुंचाना कि वह अपने स्वयं का घर बना सके या उसका निर्माण कर सके। उसके लिए क्या देती हैं, लोन देती हैं, है ना।
आवासीय लोन आप लोगों ने सुना होगा, आवासीय ऋण देती हैं, ये इन्हीं बैंकों का कार्य होता है। फिर आगे बढ़ते हैं अगले बैंक की ओर, वो है भारतीय औद्योगिक पुनर्निर्माण बैंक। अब इन बैंकों का कार्य क्या होता है? जो उद्योग असक्षम हो चुके हैं या कमज़ोर हो चुके हैं या बीमार हैं उद्योग हम कह सकते हैं, उन उद्योगों की पुनर्स्थापना के लिए ये बैंकें ऋण देती हैं। और हम इसमें ये भी कह सकते हैं कि इसमें जो वाणिज्यिक बैंक हैं और वित्तीय संस्थाएँ हैं, इनको औद्योगिक पुनर्निर्माण के लिए ऋण प्रदान किए जाते हैं। अंतिम बैंक देखते हैं जो है राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक, जिसे हम इंग्लिश में N A B R D कहते हैं। इसका जो कार्य होता है कृषि में मदद करना। अगर इसके कार्यों को हम अच्छे तरीके से समझें तो इसका जो कार्य होगा वो कृषि के कार्यों के लिए अल्पकालीन, दीर्घकालीन और मध्यकालीन ऋण प्रदान करना। साथ ही साथ जो है कृषि ऋण पर थोड़ी छूट देना या पुनरावृत्ति करना। इसके साथ विशिष्ट वस्तुओं के निर्यात की सुविधा देना और ग्रामीण उत्थान के लिए अनुसंधान कार्य को बढ़ावा देना। और इसमें भी क्या किया जाता है, जो वित्तीय संस्थाएँ और वाणिज्यिक बैंक होती हैं उनको कृषि एवं ग्रामीण विकास के लिए ऋण की सुविधा दी जाती है। तो बच्चों, इस तरीके से हमने विभिन्न बैंकों के प्रकारों को देखा, उनके कार्यों को देखा, साथ ही साथ कौन-कौन से बैंक उसमें सम्मिलित होते हैं उन्हें उदाहरण के माध्यम से जाना। आइए अब हम विस्तृत रूप से बैंकों के कार्यों को जानते हैं और देखते हैं कि बैंकों के कार्य क्या-क्या हैं। आइए अब हम व्यापारिक जो बैंक हैं उनके कार्यों को देखते हैं। बच्चों की जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इन बैंकों के जो कार्य हैं उनको तीन भागों में विभक्त किया गया है। पहला जो है प्राइमरी फंक्शन यानी प्राथमिक कार्य, दूसरा है सेकेंडरी फंक्शन यानी द्वितीयक कार्य, और तीसरा है इलेक्ट्रॉनिक सर्विसेज। इन तीनों को आइए हम एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले शुरू करेंगे प्राथमिक कार्य से। जो प्राथमिक कार्य हैं बच्चों, उनको दो भागों में बांटा गया है, जमा स्वीकार करना और ऋण देना। अब सबसे बड़ी बात आती है कि जमा स्वीकार करना क्या है। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि जब बैंक होते हैं वो अपने ग्राहकों के अकाउंट खुलवाते हैं और उस अकाउंट में क्या करते हैं, उस फंड को जो वो राशि अपने अनुसार जमा करने जा रहे हैं। मान लीजिए मेरे पास दस हज़ार रुपये है, मैं उस अकाउंट में दस हज़ार रुपये जमा करना चाहती हूँ, तो वो बैंक क्या करेगी, मेरे अकाउंट में दस हज़ार रुपये जमा कर लेगी। ठीक है, तो ये हुआ जमा स्वीकार करना। अब इस जमा स्वीकार करने को चार भागों में बांटा गया है। पहला जो है निश्चित जमा खाता यानी फिक्स्ड डिपॉजिट, फिक्स्ड डिपॉजिट्स जैसे कि आप बहुत अच्छे तरीके से जानते होंगे कि ये होते क्या हैं। इसमें क्या किया जाता है, एक प्रपत्र तैयार किया जाता है, एक डॉक्यूमेंट है ना। और इस डॉक्यूमेंट में क्या किया जाता है, जो व्यक्ति फिक्स्ड डिपॉजिट कर रहा है वो कितने ड्यूरेशन के लिए, कितने काल के लिए करना चाह रहा है, किसके नाम पे करना चाह रहा है, कितने रुपए कर रहा है, उस पर उस समय रेट ऑफ इंटरेस्ट यानी ब्याज की दर क्या होगी और कालावधि पूर्ण होने पर उसको कितना अमाउंट प्राप्त होगा, ये सारी चीज़ें उसमें दी होती हैं। ठीक है, अगर वो व्यक्ति जिसके नाम से ये फिक्स्ड डिपॉजिट बना होता है वो पूरे कालावधि के बाद इस फिक्स्ड डिपॉजिट को तुड़वाता है तो उसमें जो प्रपत्र मिलता है उसके अनुसार उसे वो अमाउंट मिल जाती है। लेकिन इन केस अगर मान लीजिए वो फिक्स्ड डिपॉजिट किन्हीं कारणों से उसे तुड़वाना पड़ता है, ठीक है, मान लीजिए चार साल का फिक्स्ड डिपॉजिट है, उसने तीन साल में या साढ़े तीन साल में क्या किया, उस फिक्स्ड डिपॉजिट को तुड़वा दिया, तो उसमें क्या होगा, बैंक क्या करेगी, बैंक करेगी ये कि जो उतना ड्यूरेशन बचा है उस पर जो ब्याज की दर देनी थी उसको डिडक्ट करके वो अमाउंट में से हटा देगी या घटा देगी और वो जो अमाउंट है वो उसको व्यक्ति को दे देगी। मतलब जितना ब्याज उसको और छः महीने या और एक साल मिलना था वो ब्याज नहीं दिया जाएगा, उसके पहले का जितना भी धन होगा उसमें से कुछ अमाउंट और काट लेगी क्योंकि वो प्रपत्र के अनुसार नहीं था, और उसके बाद वह उसको उसके पैसे वापस कर देगी। ये हुआ निश्चित जमा खाता। और इसमें जो ब्याज की दर होती है यानी रेट ऑफ इंटरेस्ट भी अच्छी खासी होती है। हम आगे बढ़ते हैं, दूसरा देखते हैं जो जमा स्वीकार करना है। दूसरा है वो चालू जमा खाता यानी करंट अकाउंट। बच्चों इसमें जो करंट अकाउंट जो होता है विशेषतः व्यापारी वर्ग के लिए होता है और सबसे बड़ी बात इसमें कोई लिमिट नहीं होती कि व्यापारी वर्ग कितना अमाउंट जमा कर सकता है, कितना नहीं जमा कर सकता है। जैसे कि मान लीजिए फॉर एग्जांपल अगर आप सेविंग अकाउंट की बात करें, जिसको हम इसके बाद डिस्कस करेंगे, वहाँ पे अगर सेविंग अकाउंट में एक लिमिट के बाद अगर आप ज़्यादा अमाउंट जमा करते हैं तो वहाँ पे आपको कुछ document as a proof bank में जमा करने पड़ते हैं, जैसे कि आपका आधार कार्ड हुआ, आपका पैन कार्ड हुआ, जो कि इस चालू जमा खाते में या व्यापारी वर्ग में नहीं करने पड़ते। इनमें कोई इस तरह के नॉर्म्स नहीं होते। उनको क्या करना होता है, अपने अकाउंट खुलवाते समय आपने जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड थे आपने दे दिए। अब क्या होगा, ये व्यापारी वर्ग जब इसको इस्तेमाल करेगा तो यहाँ पे कोई लिमिट नहीं होती कि ये कितने पैसे जमा करेंगे और वहाँ से निकालेंगे। जितने पैसे इनके अकाउंट में होंगे वो उसको निकाल भी सकते हैं। और सबसे बड़ी बात, यहाँ पर जो बैंक होती हैं वो ब्याज नहीं देती हैं इसमें, ठीक है। अब बात आती है तीसरा, जिसे बात करी थी मैंने, बचत जमा खाता यानी सेविंग डिपॉजिट अकाउंट की।
ये जो अकाउंट होता है बच्चों, स्पेशली क्या होता है, जो नौकरी पेशा लोग होते हैं, जो अपनी छोटी छोटी अर्निंग को जोड़ करके एक थोड़ा बड़ा अमाउंट बनाना चाहते हैं, वो लोग क्या करते हैं, इस सेविंग अकाउंट को ओपन करते हैं। इस पर भी जो ब्याज की दर होती है वो ठीक ठाक होती है, जो कि बैंकों के द्वारा दी जाती है। आगे बढ़ते हैं, जो चौथा है वो है आवर्ती जमा खाता यानी recurring deposit account. Recurring deposit amount को अगर हम छोटे शब्द में बोलें तो आरडी। आपने सुना होगा कि आपके घर के बड़े बुजुर्ग लोग एफडी और आरडीज करते हैं। इसमें क्या होता है कि एक इसमें भी एक लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए कुछ राशि को जमा कर दिया जाता है, ठीक है, और उसके प्रीमियम्स कुछ कुछ दिनों में और भरे जाते हैं। अब इसमें क्या होता है, इसमें भी एफडी की तरह अगर कुछ अमाउंट समय से पहले निकाल ली जाएगी तो ब्याज चूँकि इसमें ज़्यादा होता है तो उसमें से उतने ड्यूरेशन का ब्याज जो है काट के उस अमाउंट को उस व्यक्ति को दे दिया जाएगा जिसकी वो आरडी थी। अब जो क्या होता है, यहाँ पे जो जमा राशि की देनदारी होती है उसे काल देनदारी कहते हैं, टाइम लाइबिलिटी। देखिए बच्चों, फिक्स डिपॉजिट में एक प्रपत्र मिलता है जो कि आरडी में शायद नहीं मिलता है, और दोनों में ब्याज की दर होती है वो अच्छी होती है कंपैरेटिवली सेविंग अकाउंट से। हम आगे बढ़ते हैं और लास्ट देखते हैं बहुविकल्पीय जमा खाता यानी मल्टी ऑप्शन डिपॉजिट अकाउंट्स। इसमें क्या होता है, इसमें जो सेविंग बैंक अकाउंट होता है उसमें दो चीज़ें होती हैं। अगर जो अकाउंट है वह पे जो एक निश्चित रकम जमा हो सकती है, अगर उस रकम से ज़्यादा उस अकाउंट में आता है उस रकम को एफडी में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, ठीक है। लेकिन इन केस मान लीजिए ऐसा होता है कि उस व्यक्ति को अपने अकाउंट से मल्टी ऑप्शन डिपॉजिट अकाउंट से पैसे निकालने हैं, लेकिन उस अकाउंट में अब कैश नहीं बचा है जितना उसको रिक्वायर्ड है या चाहिए, तो उस समय क्या होगा, जब वो चेक लगाएगा तो उस समय जो बैंक होगी वह कुछ अमाउंट उसके एफडी में से काट करके वो क्या करेगी, उसको उस समय वह अमाउंट दे देगी। लेकिन उसके बदले क्या होगा, इसे नेक्स्ट जब पैसा आएगा तो दोबारा ही जितना अमाउंट डिडक्ट हुआ है वो वापस उसके एफडीज़ में चला जाएगा। तो यही होता है बहुविकल्पीय जमा खाता। तो आपने प्राथमिक कार्य में जो जमा स्वीकार करना है उस कार्य को जाना। जो अगला कार्य है वो है ऋण देना। ऋण देना मतलब लोन देना बैंकों का सबसे इम्पॉर्टेंट काम है, जैसे कि आप जानते हैं, और मैंने ये भी बताया है कि बैंक जब लोन देती हैं और उस पे जो ब्याज लेती हैं, वही जो ब्याज होता है उनका मेन इनकम का सोर्स होता है। आइए हम ऋण जो देना है उसको समझते हैं। इसको भी चार तरीके से दिया जाता है। पहला जो है वह है नकद साख, यानी कैश क्रेडिट किया जाता है। इसमें इसकी जो शुरुआत हुई थी वो स्कॉटलैंड में हुई थी। इसमें क्या हुआ था कि जो व्यापारिक वर्ग था वो अपने माल की सुरक्षा के लिए क्या करता था कि वो बैंक के पास एज अ रखवा देता था और उसके बदले में पैसे लेता था। वही पद्धति जब आगे बढ़ी तब अब इस कैश क्रेडिट यानी नकद साख में क्या होता है, जो बैंकें होती हैं वो बॉन्ड्स को या उसके अलावा अगर कोई अलग सिक्योरिटीज़ होती हैं या प्रतिभूतियाँ हम जिसको कह रहे हैं या व्यापारिक माल होता है, उसको क्या कर लेती हैं, अपने पास रख लेती हैं और उसके बदले में उनको कैश देती हैं। जब वो व्यक्ति कैश जो जिस ब्याज दर पर दिया गया है उस पूरे अमाउंट को वापस करता है, तब जब अगर व्यापारिक माल की बात हुई तो व्यापारिक माल को क्या करेंगे वो लोग एक किसी स्टोरेज में या वेयर हाउस में सुरक्षित रखवा लेंगे, तो उसको उस सुरक्षित वेयर हाउस से वापस कर देंगे। लेकिन अगर वही बॉन्ड्स की या सिक्योरिटीज़ की बात करें तब जब उनको वो अमाउंट मिल जाता है तो उनको वो बॉन्ड्स या सिक्योरिटीज़ वापस कर देती हैं। ये होती है कैश क्रेडिट्स। उसके बाद आता है अधिविकर्ष यानी ओवरड्राफ्ट। अब इसमें क्या होता है अधिविकर्ष में, जब कोई व्यक्ति है उसका अकाउंट है बैंक में, अगर उस अकाउंट में जमा राशि से ज़्यादा उसको ऋण की आवश्यकता है तो वह उसी स्थिति में ऋण देती है जब उससे जमानत के रूप में वह कुछ रख लेती है। अब इस स्थिति में क्या होता है कि व्यक्तिगत जमानत होने के कारण व्यक्तिगत जोखिम बढ़ जाता है। फिर बात आती है ऋण एवं अग्रिम। इसमें क्या होता है, जब बैंकें हैं एक बार ऋण दे दिया, लेकिन उसके बाद अगर वही व्यक्ति ऋण लेने आता है तो क्या होगा कि जब तक पुराना ऋण नहीं चुकता होता तब तक कोई नया ऋण नहीं दिया जाएगा। इस बेसिस पे कार्य करती हैं। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से ऋण एवं अग्रिम को हम समझ सकते हैं।